मुरादबाद दीबार एसोसियेशन एन लाइब्रेरी मुरादबाद का भवेश शपत ग्रहन समारो कचैरी प्रांगण में एस्पी गुपता भवन में आजित किया गया समारों में मुख्य अतिती के रूप में कैबिनेट मंतरी उत्रपिदेश सरकार बरजिश पाठक, बुपेन सिंग चौधरी, कैबिनेट मंतरी उत्रपिदेश सरकार, देवीशंकर श्रिवास सव नियाधीश, रमाशंकर चेयर्मैन, एलडर कमेटी मौझूद रहे समस्कार्यकार्णी की शपत ग्रियन समारो कारेकरम के आरम में अकांशा विध्यापीड विध्याले से आयच छात्राओं दौरा सांस्कृतिक कारेकरम एवं सरस्वती वंदना कर कारेकरम का शुभारम किया गया समारों की अध्यक्षता कलते हुए कैबिनेट मंती ब्रजेश पाठक ने अपने संबोधन में कहा कि उत्तरप्रदेश सरकार अधिवक्ता हितों में काला कर रही है जल्द ही एकल भवन व्यवस्था के तहट मुरादाबाद की कचहरी का प्रारूप भी बदला जाएगा आप सभी के सयोग से ने अधिवक्ता भवनों का निर्मार किया जाएगा और किसी भी अधिवक्ता साथी का किसी प्रकाई से शोशण होने नहीं दिया जाएगा जो आप सभी लोगों के माध्यम से हमें ग्यापन प्राप्त हुए हैं जैसे रईस्ट्री ओफिस सहित सभी कार्याले कचहरी फ्रांगण में आने चाहिएं जिसके लिए हम और हमारी सरकार भी कटीवद है उन्होंने आसवाशन दिया कि शीगर अतीशीगर सभी समस्याओं का निस्तारण कलते हुए अधिवक्ता हित्मे कार्या भी किये जाएंगे को गोपनियता की शपत भी दिलाए गई कार्यक्रम में मुख्यरूप से उपस्तित अधिवक्ता चक्रेश लोहिया एड़ोकेट विपुलगरवाल एड़ोकेट अमिज सक्सेना उर्ख बंकू उत्रप्रडेश युवा अध्योग व्यपार मंदल के महामंत्री दीपक गुपत एड़ोकेट जीतु खंडेलवाल एड़ोकेट दान्मीरियादव एड़ोकेट अब्दुलबासित एड़ोकेट आशुतोस्तियागी एड़ोकेट शादापुरेशी एड़ोकेट कुष्पियादव एड़ोकेट सौरभ चक्रवलती एड़ोकेट प्रतिवश्यादव दिबार एस्टिशेशन और इप्रेरी मुरादाबाद के समिधान के प्रती सची सद्धा वन इस्था रखूंगा मैं राकिश कुमार वसेश इश्वर को शाक्षी मान कर शपत देता हूं कि मैं दिबार एस्टिशेशन और इप्रेरी मुरादाबाद के महासची पत्पर दर्वाचित हुआ हूं दिबार एस्टिशेशन और इप्रेरी मुरादाबाद के मुझे दिया जाएगा अपर मेरे संग्यान में लाया जाएगा उस्ता मैं सच्चे मन से शद्धा फूर्वक दिल्वहन करूंगा तर्वा, दिल्वालो